Design process chapter two. Design process के इस चैप्टर में हम डिज़ाइन की पहली स्टेज, आइडिया डेवलपमेंट और इंस्पिरेशन कैसे पाएँ के बारे में जानकारी पाएँगे। इससे पहले कि हम इस स्टेज पर आगे बढ़ें, आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको ऐसे ही और वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। डिज़ाइन प्रोसेस का सबसे पहला स्टेप है आइडिया। हमारे आसपास की चीज़ें जो हमें पसंद आती हैं, कुछ नया करने के लिए प्रेरित करती हैं। अक्सर एक डिज़ाइनर कई चीज़ों को पसंद करता है। उसमें से किस चीज़ को हमें अपना डिज़ाइन इंस्पिरेशन बनाना है, उसके लिए हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने होते हैं। सबसे पहले पसंद आने वाली सभी चीज़ें, जिन्हें हम विजुअल रिसर्च भी कह सकते हैं, आप नोट करते जाएँ। उस आइडिया में आपको सबसे अच्छा क्या लगा, वो क्यों पसंद आ रहा है, जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिलती है आप उसे नोट करते जाएँ। इस स्टेज को हम ऑब्जर्वेशन या ब्राउजिंग स्टेज कहते हैं। इस समय मिलने वाले रॉ आइडियाज़ को ढूँढने की प्रोसेस प्राइमरी रिसर्च कहलाती है। एक प्राइमरी रिसर्च में दो प्रकार के आइडियाज़ डेवलप होते हैं, कुछ टैंजिबल और कुछ इंटैंजिबल आइडियाज़। टैंजिबल आइडियाज़ वो होते हैं जिन्हें हम टच या फील कर सकते हैं, जो कि हमें art work, architectural projects, flora fauna यानी कि फूल पत्ती आसपास का वातावरण, फर्नीचर, कुछ पुराना फर्नीचर, कुछ विंटेज आर्टिफैक्ट्स, कुछ technological designs, logos, heirloom possessions यानी आपने कोई विरासत में पाई हुई चीज़ देखी हो, कोई बहुत विंटेज चीज़ हो, कुछ कुछ कल्चरल आइडल्स जो कि मूर्ति या स्थापत्य कला का पार्ट होता है, कुछ फोटोग्राफ्स हो सकते हैं या पुरानी ज्वेलरीज या म्यूजियम में देखी जाने वाली चीज़ें हो सकती हैं। इन सभी चीज़ों को हम छू कर, महसूस करके और अपनी इंस्पिरेशन मान सकते हैं। आसपास विजुअली प्रेजेंट चीज़ों से इंस्पायर होना बहुत आसान होता है क्योंकि आप उनके सभी एस्पेक्ट स्टडी कर सकते हैं। वेर एज इंटेंजिबल आइडियाज़ वो आइडियाज़ होते हैं जिन्हें आप छू नहीं सकते, बल्कि वो आपके इमोशनली आपसे जुड़े होते हैं, जैसे कि पोइट्री, पर्सनल लेटर्स, कोई पुराने खत, डायरीज जिसमें कोई इंफॉर्मेशन नोट की हो या कोई ट्रैवल के बारे में डिस्कशन लिखा हो, रिकॉर्ड्स एंड डॉक्यूमेंट्स, कोई पुराने जानकारी जो आपको किसी काल के बारे में, किसी स्पेसिफिक एरा के बारे में जानकारी देती हो, कोई मूवी या उससे जुड़ा हुआ कैरेक्टर या इवेंट जो हमें बहुत पसंद आया हो, कोई मेमोरी या फैंटेसी जो हमने अचानक से कुछ ऐसा एक्सपीरियंस किया हो, कोई हमारी एडवेंचर राइड रही हो, या इवन आपके रात में आने वाले कुछ अतरंगी ड्रीम्स जिन्हें आपने कभी विजुअली सोचा भी ना हो कि ऐसा रियल में हो सकता है, या कोई ट्रैवल एनालॉग्स हो सकते हैं, कोई बहुत अच्छी किताब या पुरानी माइथोलॉजिकल स्टोरीज हो सकती हैं, कोई सोशल मूवमेंट जैसे कि भारत छोड़ो आंदोलन या कोई भी इंफॉर्मेटिव मूवमेंट जो आर्ट फॉर्म को ट्रिगर करता हो, या किसी भी प्रकार का आर्ट या म्यूज़िक जो आपको इंस्पायर करता हो, या किसी भी तरह का आर्टिस्टिक फॉर्म्स, आइकन्स या किसी भी तरह का विश्वास या बिलीफ जो कि लोगों की मान्यताओं के साथ जुड़ा हो। ऐसी कोई भी चीज़ जिसे आप सिर्फ महसूस कर सकते हैं वो भी आपके आइडियाज़ हो सकते हैं और इस तरह के आइडियाज़ को हम इनटैंजिबल आइडियाज़ कहते हैं। इनटैंजिबल आइडियाज़ या टैंजिबल आइडियाज़ में से आपने जो भी फाइनल किया हो वो हमारी फाइनल इंस्पिरेशन हो सकती है। एट दिस स्टेज हो सकता है कि हमें क्लैरिटी मिल गई हो कि यही चीज़ हमें सबसे ज़्यादा पसंद आ रही है, या हो सकता है हम अभी भी कंफ्यूज्ड हैं, लेकिन हमारी आगे वाली रिसर्च जिसे हम सेकेंडरी रिसर्च कहते हैं, ये हमारी उस डिसीजन को फाइनल कर देती है। इन सेकेंडरी रिसर्च हम डिज़ाइन की पूरी तरह से उस इंस्पिरेशन की या उस टॉपिक की डिटेल स्टडी करते हैं, उससे जुड़े हुए रिटर्न एविडेंसेस या दस्तावेज को हम पता करते हैं, उसके रिलेटेड कोई पास्ट में रिसर्च हुई हो उसकी हम जानकारी निकालते हैं। एक आइडिया जिसे हमने ब्राउज किया, ऑब्जर्व किया, उसके बाद रॉ आइडियाज़ जनरेट किए, नोट डाउन किया, उसमें से हमने टैंजिबल या इनटैंजिबल आइडियाज़ फाइनल किए और उसमें से जो फाइनल हमारा आइडिया हुआ सेकेंडरी रिसर्च करने के बाद, जिसको हमने डॉक्यूमेंट किया किसी रिसर्च जर्नल में या किसी पेज पे, इसके बाद जो हमारा निकल के आया वो हमारा फाइनल इंस्पिरेशन होगा। एक इंस्पिरेशन को आगे ब्रेनस्टॉर्म किया जाता है। ब्रेनस्टॉर्म यानी कि अपने ही इंस्पिरेशन को और आगे कैसे बढ़ाया जाए, ये प्रोसेस है। ब्रेनस्टॉर्म एक्टिविटी हमें समझाती है कि हम अपने टॉपिक को आगे कैसे लेके जाएं। यूजुअली ब्रेनस्टॉर्म एक्टिविटी में हम पांच सवाल खड़े करते हैं। सबसे पहले हु, यानी ये टॉपिक किस संबंध में है, वाई, यही टॉपिक हमने इंस्पिरेशन के तौर पे क्यों लिया, हाउ, कैसे हम इसे डिज़ाइन में इस्तेमाल करेंगे, व्हेन, किसी स्पेसिफिक टाइमलाइन से जुड़ा हुआ हो सकता है, या वेयर, यानी हम इसे कहाँ और कैसे ऑब्जर्व करके आगे लेके जा रहे हैं। इस प्रोसेस को ब्रेनस्टॉर्मिंग कहा जाता है, जो हमें डिज़ाइन को आगे लेके जाने में मदद करता है। इस टॉपिक के आप बहुत सारे एस्पेक्ट्स रिसर्च करें। फॉर एग्जाम्पल, उसके पॉजिटिव नेगेटिव साइड्स को स्टडी करें, उसकी स्ट्रक्चर या उसका बनावट कैसा है उसे स्टडी करें, उसे रिवर्स करके देखें, तोड़ कर देखें, उस आइडियाज़ के दूसरे एस्पेक्ट्स यानी कलर, शेप और कुछ इमेजिनरी एस्पेक्ट्स भी आप स्टडी करें। ब्रेनस्टॉर्मिंग करने का सबसे आसान तरीका होता है माइंड मैप करना, जो कि एक डायग्राम के ज़रिए किसी नतीजे तक पहुंचने की प्रोसेस को कहा जाता है।
इसे ग्रुप में या इंडिविजुअली किया जा सकता है। जितने ज़्यादा लोग होते हैं उतने ज़्यादा आइडियाज़ जनरेट होते हैं। तो आप इस एक्टिविटी को ग्रुप में करें, ऐसा एक सजेशन है। आप ब्रेन स्टॉर्मिंग या माइंड मैपिंग ड्राइंग बनाकर कर सकते हैं, टेक्स्ट या सर्कल्स या डॉट्स बना के कर सकते हैं, किसी बोर्ड पे ड्राइंग या चार्ट बना के बना कर सकते हैं, या आप पिनअप बोर्ड पे पिक्चर्स या उससे जुड़ी हुई तस्वीरें, जो आइडियाज़ आपके दिमाग में आ रहे हैं उससे जुड़े हुए फैब्रिक स्वॉचेस, कोई टुकड़े, कतरन, कोई भी चीज़ जो उसको आपको लगता है कि काम आएगी, अपने आइडियाज़ से जुड़ी हुई लग रही है, आप उसे चिपका सकते हैं। इस तरह आप किसी भी तरीके से माइंड मैपिंग कर सकते हैं। आजकल माइंड मैपिंग के लिए कई सारे डिजिटल सॉफ्टवेयर्स या ऐप्स मार्केट में हैं, आप उनका भी हेल्प ले सकते हैं जो आपको डायग्राम्स बनाने में हेल्प करते हैं। इसी तरह के एक माइंड मैप या इंस्पिरेशन को आगे बढ़ाने की प्रोसेस का एक एग्जाम्पल हमने लिया है। यहाँ पे एक प्रिंट एडिटोरियल कॉन्सेप्ट को हमने इंस्पिरेशन माना है। सपोज एक प्रिंट मीडिया है तो वो प्रिंट मीडिया हमें कई तरह के आइडियाज़ जनरेट करके देता है। फॉर एग्जांपल वो न्यूज़पेपर से जुड़ा होता है, वो टाइपराइटिंग में काम आता है, वहाँ से हमें कई लेटर्स देखने को मिलते हैं। एक प्रिंट मीडिया या न्यूज़पेपर हमें कई तरह के फीलिंग्स या इमोशंस देता है, for example joy, play, madness. कई तरह की नेगेटिव फीलिंग्स भी होती हैं, जैसे कि इरेगुलरिटी, कन्फ्यूजन भी कई बार न्यूज़ क्रिएट करती है, कई बार कई मेसी आइडियाज़ डेवलप होते हैं, हमारे थॉट्स या बहुत सारे एक्सप्रेशंस को जनरेट करता है। हमें विजिबिलिटी भी दिख रही है, हमें पीस भी दिख रहा है और हमें कई तरह के इमोशंस जनरेट करता हुआ मिल रहा है। फाइनली मैंने इनमें से सिर्फ दो आइडियाज़, मैडनेस और कन्फ्यूजन को फाइनल किया, जो कि एक्चुअली उसके नेगेटिव एस्पेक्ट्स थे, लेकिन मुझे ये ज़्यादा क्लिक कर रहे थे। इन्हीं दो आइडियाज़ को मैंने अपने कॉन्सेप्ट के लिए इस्तेमाल किया है। इसके आगे की प्रोसेस हम अपने नेक्स्ट चैप्टर, जो कि चैप्टर थ्री होगा, उसमें पढ़ेंगे, किस तरह से एक इंस्पिरेशन को कॉन्सेप्ट और फिर मूड बोर्ड में डेवलप किया जाता है। जब तक हम इसे आगे बढ़ाएं, आप हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने कमेंट्स नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें लिखकर ज़रूर बताएं। Thank you.